आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोड़ों खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनेट करें प्रशन है ऐसे चार शेत्र बताईए जहां पौदों की रुपांत्रित करना लाबकारी होता है तो हम ऐसे चार शेत्र यानि की हमों ऐसे चार अप्लिकेशन बतानी जहां पे हमारे रुपांत्रित पौदों पौदे लाबकारी हुए हैं तो इन में से जो पहला है वह है अजीफ प्रतिबलों के अंदर कौन से अजैब प्रतिबल तो जो हमारे अजैफ प्रतिबल है इनके प्रति क्या हुए है हमारे पौधे वह हुए है इनके प्रति अधिक सही शनु सही शनू ठीक है यानि कि उनकी जो tolerance है वो काफी बड़ी हो गई है और सही शनू फसलों का निर्मान ठीक है तो हमारी क्या हो गई है इनके अंदर जो tolerance है वो काफी ज्यादा बड़ भी गई है इसके example हो गा है जैसे कि ठंडा सूखा गरम या फिर लवन यह सब इसके एक्जाम्पल हो गए हैं दूसरा जो है वह हमारा रसाइनिक पीड़क नाशक ओपर अब हमके क्या रहना पड़ते हैं कम निर्भर रहना पड़ता है जो हमारे रसाइनिक कीट नाशक हो गए है किट नाशक हो गए चाहएब इसमें पैस्टीसाइज हो या फिर हम कई वार healing यूज झा तो जो भी हमारे हमारे查 सक्राह उनके उपर जो हम निर्भर थे वह अब कैसे हो अब हम कम निर्भर हो गए क्योंकि रुपांत्रित पौधर क्या कर सकते हैं अपने आपको वो कीटों से बचा सकते हैं उनमें वह शमता होती है जैसे की एक्जामपल में हो गया बीटी कॉटल और फिर आता है हमारा तीसरा जो हमारा लाब है वो है कि जो कटाई पश्चात होन हमारे नुकसान होते हैं वह कैसे हो गए वह कम हो गए है क्यों क्योंकि अब जब हमारा पेड़ या पौधा हम बाकी की जो हमारी चीज अजेफ चीज DIRECTOR झासचाता आपको को सह सके और तब उसमें भी वह हमारी हमारी बसर सकेगी तो इससे कहों हमारे नुकसान कम होंगे और दूसरा वो कीट नाशकों की तरफ भी अब क्या है वह कम निर्भरा यानि कि वो जो हमारे कीट है उनसे अब लड़ने की शमता रखता है तो नुकसान इस वज़े से कम होगा और चौथा है हमारे पौधो द्वारा खनीच उपयोग शमता में भी व्रिद्धी होगी पौधो के द्वारा जो हमारे खनीच उपयोग है खनीच उपयोग उसमें क्या होगी उसमें हमारी व्रिद्धी होगी तो यह चार शेत्र हैं जिनके अंदर जब हम पौधो में रुप पांतरित करते हैं जम तो यह लाव हमें होते हैं